अभी बारिज का मोसम है और यह मोंबे की चौल आप देख सकते हैं किस तरह से हैं बहुत सारी चीजें बाहर में रखी जाती है गेलन डबे वेगरा इसमें पानी भरी जाती है ताकि जिस हिसाब से जरत पड़े उस तरह से इसका यूज हो सके यह आप देख सकते हैं कुछ तब आपको एक तरफा होनी पड़ती है और अगले आदमी निकलें तब आप निकल सकते हैं इसी होती है गली देख सकते हैं किस तरह से और अभी बारिस की मौसम में जिसके कारण बारिस होती है चुटती है बारिस होती है चुटती है इस तरह बारिस होते रहती है कभी भी नजर आ रही है, और लोग तरह- तरह के लोग रहते हैं यहाँ पर, कुछ लोगों की आपनी खूद-की चोल होती है और कुछ लोग रेंड पर रहते हैं, हाँ चौल जिस तरह से होती है, अगर चौल की सूईधा अच्छी है वास्रूम है और जिस हिसाब से बड़ी है जिस तरह से सुईधा उस तरह से चौल की होती है यह वेलंड वगरा देख सकते हैं इसमें फिल्कुल फूल पानी है और अब वारिस की मॉश्म में जिसके कारण पानी की ऐसे भी पानी की असुईधा नहीं होती है, हाँ, कभी-कबार अगर situation ऐसे हो जाती है, कि पानी नहीं चलती है, जिसके करण लोगों को थोड़ी सी असुईधा उठानी पड़ती है, वरना पानी चलते रहती है, रात-दिन, रात को भी, दिन को भी, इधर आप जीने चौल के बीच में दुकाने भी होती है और जो लोग हैं अपने जरूरत मंद की चीजों को खरीते हैं जिस हिसाब से जिसको जरूत होती है वो खरीते हैं अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो सब्सक्राइब करते जेगा यह दुकान देख सकते हैं किस तरह से हैं वहती ब